हेलो दोस्तों तो चलिए हम बताते हैं केवल बेसन से और शक्कर से और थोड़ी सी कहीं कहीं घी बस लगेगी। एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार रेसिपी। आज हम बनाएँगे बेसन से चार मिठाई और वो यमी भी टेस्टी भी घर की बनी हुई मिठाई इतनी अच्छी कि मार्केट में जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो चलिए कौन सी कौन सी, आज हम कौन सी मिठाई बनाने वाली हैं, वीडियो आखिरी तक देखना, बने रहना, तब जाकर आपको पता चलेगा। तो देखिए मैंने यहाँ बेसन लिया है, मैंने ये छोटी सी कटोरी से तीन कटोरी बेसन लिया है, दो कटोरी शक्कर लिया है, एक कटोरी घी लिया है। ये सबसे परफेक्ट मेजरमेंट आप ऐसे कर सकते हैं। कोई भी बेसन की चीज़ बनाए, बेसन छानना बहुत ज़रूरी है। मैं बेसन छान ली, इसी कटोरी से मैंने लिया। आपके पास जो भी कटोरी हो ना, जैसे मैंने कटोरी लगभग सौ ग्राम की कटोरी ली, उसी अंदाज से आप लेके ऐसे ही बना सकते हैं। एक कटोरी में घी था, दो कटोरी शक्कर था, तीन कटोरी बेसन था। तो इसे अच्छे से भूनेंगे। बेसन भूनने का मेन यही तरीका होता है, अगर आपको जानना है तो पूरे घर में उसकी पूरी खुशबू फैल जाती है। बेसन जब भूनते हैं ना तो घर वाले बोलते हैं कि सच में बेसन भून रहे हो क्या, क्या बन रहा है, तो उसकी पूरी खुशबू फैल जाती है। इसे कम से कम सात से आठ मिनट अच्छे से हम भूनेंगे। पहले तो मेल्ट नहीं होगा घी, पर बाद में धीरे धीरे भूनेंगे ना तो पूरी मेल्ट हो जाती है घी इसमें। मैं बोलूँगी घी मैंने एक कटोरी बताया बताया था ज़रूर आपको डालने को, पर थोड़ा कम डालना, दो तीन चम्मच रख लेना, बाद में आपको लगे तो डालना, नहीं लगे मत डालना। ज़्यादा हो जाएगा तो संभालना मुश्किल हो जाता, कम हो जाता है चल जाता है। इसमें मैंने थोड़ा सा डाला है केसर येलो कलर, ये ऑप्शनल है, आपको डालना है तो डालिए, मार्केट में डाला जाता है इसलिए मैंने डाला है। और ये भूनते भूनते मुझे सात से आठ मिनट हो गया है। यहाँ बीच बीच में थोड़ी सी ना मैं पानी की छींटे मारूंगी, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार, मतलब एक दो तीन बार ऐसे करके थोड़ी थोड़ी। इससे क्या होता है, आपकी जो बेसन है ना तो दरदरा हो जाती है, बहुत अच्छी इसकी लड्डू लगती है मार्केट के जैसे। तो बीच बीच में हमने छींटा मारा है। और मार्केट में जो बनाते हैं तो थोड़ी सी लाते लेते हो वनस्पति घी और थोड़ी सी घी मिक्स करके तब बनाते हैं, कहीं कहीं तेल से भी वो लड्डू बनाते हैं। तो आपको घर में बनाना है तो आप घी से बनाइए ज़रूर। टोटल हमें आठ से बारह मिनट लग गए थे। और कभी भी बेसन को भूनिए ना तो लो फ्लेम पे कोशिश करिए और हाथ लगातार चले। अगर आपके पास नॉन स्टिक है तो सबसे अच्छा, नहीं तो नॉर्मल बर्तन है तब भी चलेगा। बस अच्छे से उसे मिक्स करते रहिएगा। मिक्स करने का सबसे बेस्ट तरीका होना चाहिए। बहुत लोगों की बेसन के लड्डू चिपचिपी और फ्लेट हो जाती है, ऐसा क्या इसमें जाता है कि जो ना फ्लेट होगी ना चिपचिपी होगी। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि इसमें क्या जाता है। तो मैं इसे भूनने के बाद इसे रखूँगी ठंडा करने के लिए। ये पूरी तरह ठंडा हो जाएगी, एकदम पूरी तरह ठंडा हो जाएगी, तब इसके बाद हम इसमें शक्कर डालेंगे। तो ये पूरी तरह मेरी ठंडा हो गई। मेरे घर बेसन के लड्डू में थोड़ी सी ड्राई फ्रूट चाहिए रहता है, तो मैं थोड़ी सी काजू को पाउडर करके दरदरा इसमें डाल दी थी। इसके बाद में शक्कर डालें। पाउडर शुगर नहीं है, ये बूरा शुगर है। बूरा शुगर इसमें ज़रूर डालिए। बूरा शुगर से क्या होता है ना, फ्लेट नहीं होगा। मार्केट में आप देखेंगे ना, बोलेंगे कि बूरा शुगर दो, तो बूरा शुगर ज़रूर मिल जाएगा। अगर आपको घर में बूरा शुगर सीखना है तो मुझे कमेंट करिएगा, तो मैं आपको आसानी तरीके से फटाफट सिखा दूंगी बूरा शुगर कैसे घर में बन जाएगी, बहुत जगह नहीं मिलता। इसमें एक चम्मच लगभग मैंने इलायची पाउडर डाल दिया और इसे अच्छे से मिक्स कर दे। मिक्स करने के बाद फटाफट।
लड्डू बनाएँगे और मैंने बाउल में थोड़ी सी शुगर बूरा ले लिया है उसमें कोटिंग करने के लिए। ऑप्शनल आपको करना है तो करिए, नहीं करना है तो मत करो, बस देखने में अच्छा लगता है इसलिए। अगर आपको कभी लगे कि थोड़ी सी चिपचिपी हो रही है, फ्लेट हो रहा है, तो पाँच दस मिनट के लिए फ्रिज में इसे रख दीजिए, पूरी फ्रिज में रख दीजिए, फिर उसके बाद लड्डू बनाइए तो अच्छे से बन जाएगी, ज़्यादा देर नहीं, पाँच दस मिनट। तो ये देखिए हमारे बेसन के लड्डू बन के रेडी हो गई। अब दूसरी मिठाई बनाते हैं। तो यहाँ मैंने बेसन ले लिया एक कटोरी, मैंने शुगर एक कटोरी लिया, आधा कटोरी तेल, आधा कटोरी घी, इतना ही जाएगा, पर मैंने थोड़ा सा घी ज़्यादा लिया है, पर आपको आधा आधा दोनों लेना है, मतलब कि एक कटोरी टोटल, या तो आधा घी लीजिए, या तो आधा तेल लीजिए, या तो पूरा तेल लीजिए, या तो पूरा घी लीजिए। मार्केट वाले पूरे आधा तेल और आधा घी में बनाते हैं। इसके बाद हम इसमें बेसन डाल देंगे। मैंने पहले ही बता दिया कि बेसन को अच्छे से छानना है, बिना छाने आप बेसन नहीं भून सकते हैं। तो हम पहले बेसन के लड्डू बना लिए, अब हम बेसन के बर्फ़ी बना रहे हैं। इसे भी हम लो फ्लेम पे भूनेंगे जब तक अच्छे से इसकी खुशबू ना आ जाए या कलर चेंज हो जाए तब तक। तो पहले वैसे ही रहेगी, बाद में ना पूरी मेल्ट हो जाती है बेसन, जैसे जैसे घी मेल्ट होता है ना वैसे मेल्ट हो जाती है। तो ये बर्फ़ी बना के आप रूम टेम्परेचर पे आराम से 10 से 12 दिन खा सकते हो। फ्रिज में एक महीने तक ये चलती है बर्फ़ी और बहुत टेस्टी, बहुत यमी लगती है। इसके बाद हम बनाएंगे सेव की लड्डू और बूंदी बनाएंगे। इसे भी अच्छे से भूनेंगे जब तक कलर ना चेंज हो जाए। इसके बाद इसकी चाशनी बनाएंगे और ये चाशनी में बनने वाली है मिठाई। इसमें भी हम बीच बीच में छींटा डालेंगे ताकि दरदरा बन जाए हमारी बेसन और बहुत अच्छी मेरी बर्फ़ी बन के रेडी हो जाए। इसे भूनने के बाद इसे रख देंगे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए। जब तक ये ठंडा होगा ना तब मैं इसकी चाशनी बनाऊंगी और चाशनी बनाने के बाद उसमें डालेंगे और सेट करेंगे। तब तक हम क्या करेंगे ना कि टीन में ना पेपर लगा के पार्चमेंट पेपर रेडी कर ले। मेरे पास केक बनाती हूँ तो केक का टीन है, अगर आपके पास वो नहीं है ना तो आप थाली में घी लगा लीजिए और अच्छे से उसमें डाल दीजिएगा बर्फ़ी पूरा सेट होने के लिए। और ज़्यादा देर नहीं लगता है, दो चार घंटे में इसकी बर्फ़ी बन के सेट हो जाती है रूम टेम्परेचर पर, फ्रिज में नहीं, बाहर ही सेट हो जाएगी। मैं उसे बगल रख दी, बगल में रख दी। अब मैं यहाँ बना रही हूँ चाशनी। तो चाशनी के लिए मैंने क्या किया ना, यहाँ ले ली हूँ शक्कर। मैंने पहले ही बताया था मैंने एक कटोरी शक्कर ली थी। और कभी भी चाशनी बनाए ना तो बस पानी उतना जाना चाहिए जितने में शक्कर डूब जाए, उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, बस शक्कर डूब जाए उतनी पानी इसमें जाएगी। तो देखिए अच्छे से शक्कर डूब गई। अब हमें इसको चेक करना है कि एक तार के हमें बनाना। तो मिठाई की मेन चाशनी होती है, अगर आपकी चाशनी अच्छी नहीं बनी, ज़्यादा चाशनी चढ़ गई तो हार्ड बन गई, थोड़ी सी लूज रह गई, एक तार की नहीं बनी तो सेट नहीं होगी, यही मेन होता है। तो हमें एक तार की करेक्ट चाहिए। अगर आपको लगे कि चेक करने पाए हैं तब क्या करना ना कि गैस की फ्लेम लो करके चेक करिए, ताकि अगर चेक करते करते में वो चढ़ जाएगी चाशनी, इससे इसे कभी भी लो कर लीजिए, उसके बाद चेक करिए अगर, तो उससे क्या होता है ना कि आपकी चाशनी भी नहीं चढ़ती है और चेकिंग भी हो जाती है। तो ऐसे मैं बीच बीच में चेक करूँगी तो मैं आपको दिखाऊंगी कि एक तार की परफेक्ट इसमें एक तार की होनी चाहिए। तो देखिए ये चिपक रही है, एक तार बन रही है ना, वैसी होनी चाहिए। तो ये हमारी चाशनी बन के रेडी हो गई है। इसके बाद क्या करेंगे, जो बेसन है ना भून के रखे उसमें हम चाशनी डाल देंगे। और यहाँ मैंने थोड़ी सी केसर येलो कलर डाला है क्योंकि मार्केट के जैसे दिखाने के लिए, घर में नहीं डालना मत डालिए, कोई ज़रूरत नहीं।
तो मैं क्या कर, देखिए हाँ गैस बंद कर दी हूँ। उसके बाद मैं रख दूँगी पेन जिसमें रखा है मेरा बेसन भून के, उसी में हम डाल देंगे चाशनी। और चाशनी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे एक मिनट। मिक्स करने के बाद हम गैस जलाएँगे। तो पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए, नहीं तो चाशनी चढ़ जाएगी, ये बहुत ज़रूरी है। तो देखिए गैस जला दी मैंने। अब मैं क्या करूँगी, इसे दो तीन मिनट, ज़्यादा नहीं, दो तीन मिनट, दो तीन मिनट तो आप देखिएगा कि कैसा होगा। तो ये जैसे कर रही थी मैं मैं पहले ही रेडी रख ली थी टीन, तो टीन आपको रेडी रखना है और इसे अच्छे से मिक्स करिए। मिक्स करके फिर इसे रेडी करेंगे। तो फटाफट यहाँ हाथ चलाना है, यहाँ गैस की फ्लेम हाई नहीं होगी, लो रहेगी, क्योंकि अगर हाई रही ना तो ये मिठाई बहुत जल्दी कड़क हो सकती है। इसलिए याद रखें, बेसन की लड्डू हो, चाहे बेसन की बर्फ़ी हो, चाहे बेसन की कोई मिठाई, बस आप टेक्निक अच्छा अपनाएँगे ना तो बहुत अच्छी आपकी मिठाई घर में बन के रेडी होगी, बिना मावा, बिना पनीर, बिना खोआ, बिना काजू, किसी भी चीज़ की नहीं। अब मैंने यहाँ गैस बंद कर दिया। एक मिनट के बाद मैंने गैस बंद कर दिया। गैस बंद करने के बाद में इसे मिक्स करी तो खुद अपने आप ही सेट हो गया। तो देखिए मेरा टीन रेडी था पहले से, मैंने पार्चमेंट पेपर लगा लिया। आप बस थाली में घी लगा लेना। अब देखिए फैला दी, पूरी क्लीन हो गई ना, क्योंकि घी खुद छोड़ देती है। अब इसे अच्छे से सेट कर। मेरी टीन थोड़ी ज़्यादा बड़ी थी तो पतली वाली बर्फ़ी बनी, लेकिन बर्फ़ी बहुत यमी बनी। आप एक बार बनाना, अब अगर आप पास में होते तो आपको टेस्ट भी कराती। तो ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने सेट कर दिया। सेट करने के बाद ऊपर से अगर आपके पास ड्राई फ्रूट हो ना तो पिस्ता बादाम की स्लाइस डाल दीजिए। मेरे पास रहता है, हमेशा रेडी रहता है, तो मैं इस पर डाल देती हूँ। तो मैंने केवल यहाँ बादाम डाला है, बादाम स्लाइस मैंने डाला कि थोड़ा देखने में अच्छा लगता है। अगर आपको पिस्ता डालना है तो डाल दीजिए। मैं यहाँ रखूँगी तीन चार घंटा। जब तीन चार घंटे के बाद ये सेट हो गया था तो मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। मैंने फ्रिज में नहीं रखा, मैंने बाहर ही रखा था। तो ये एक दिन में चारों मिठाइयाँ फटाफट बना सकते हैं। मैंने एक दिन में मात्र एक बजे से लेके दो बजे के बीच में सारी मिठाई बना के रेडी कर ली थी एक घंटे में। तो ये देखिए ये मेरी पूरी हो गई सेट। अब मैं इसे कटिंग करूँगी। ये कटिंग आपके हिसाब से कितनी बड़ी कटिंग करना है, छोटी करना, बड़ी करना, पर मैं टोटल इसमें सोलह पीस करती हूँ। तो मैं कट करके फिर आपको दिखाऊंगा। मैंने एक बेसन के लड्डू बनाया, मैंने ये बेसन की बर्फ़ी बनाई। और हाँ, आप कमेंट करके ये भी बताना कि अगर आपको मावा में सीखना है तो मावा में कौन कौन से, क्योंकि ऐसे ही मैं मावा की पाँच छः मिठाई इकट्ठे लाने वाली हूँ। तो कमेंट करके बताइएगा कि मावे में कौन कौन से सीखना है। अगर आपको बूरा शुगर घर में नहीं है तो भी कमेंट करना, तो मैं बूरा शुगर घर में बनाना सिखा दूंगी, ताकि बेसन के लड्डू आप आसानी से बना सकते हैं। चाहे जहाँ बूरा शुगर लगेगा आप उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। आराम से उसे दो तीन महीने स्टोर करके रखें। तो ये हमारी बर्फ़ी हो गई बन के रेडी। देखिए कितनी यमी, कितनी टेस्टी लग रही ना देखने में, बहुत यमी। तो चलिए अब तीसरी रेसिपी बनाते हैं। तो चलिए मैंने भी क्या किया, फिर मैंने बेसन को भी छान के ले लिया है। यहाँ छान लूँगी बाउल में, उसी बाउल में मैंने यहाँ ज़्यादा नहीं लिया, मैंने आधी कटोरी ली। उसे छानने के बाद बाउल में डाल दी। इसे कुछ नहीं करना, कुछ भी नहीं डालना, बस मिक्स करना है। इसे बूंदी बनाएंगे, बूंदी इतनी अच्छी बनी, ज़्यादा इसे पतला नहीं करना है, बस एक धार में चम्मच से मैं आपको दिखाऊंगी वैसी होनी चाहिए।
थोड़ी सी पिंच पिंच मैंने यहाँ नमक डाला है। अगर आपको नहीं डालना मत डालें, पर थोड़ा पिंच नमक डालेंगे ना मीठा चीज़ों में तो अच्छी आती है। तो ये देखिए मैंने चम्मच से दिखा दिया, ऐसी चाहिए। तो अब मैं क्या करूँ, इसे साइड में रख दूँगी। अब मैं इसे बनाती हूँ सेव नमकीन। सेव नमकीन पहले बनाएँगे, उसके लिए मैंने एक बाउल लिया था बेसन, उसे छान ली और इसे गूंदूँगी। जैसे सेव नमकीन आप बनाते हैं ना रफली, वैसे बना लीजिए। ये बहुत कड़क नहीं होनी चाहिए, बहुत सॉफ्ट नहीं होनी चाहिए, बस ऐसी होनी चाहिए कि जिसमें सेव नमकीन बनाते हैं उसमें आसानी से जाए। या चाहे आप झारे से बनाना चाहते हैं तो झारे से बना लीजिए। तो मैं इसे अच्छे से मिक्स करके इसे भी दो चार मिनट के लिए बगल में रख दूँगी। अगर थोड़ी सी आपकी सॉफ्ट हो जाए ना तो एक दो चम्मच बेसन यहाँ चाल के डाल दीजिए तो हो जाएगा। तो चलिए मैं इसे बगल में रख दी। अब मैं क्या कर, कढ़ाई में तेल ले ली हूँ, यहाँ मैंने डाल दिया था। आपको पता है कि सेव मशीन सबके घरों में होता है, उसमें डाल दीजिए। थोड़ी सी मेरी बेसन उसमें कम लग रही थी तो मैंने दो चम्मच डाल के उसे अच्छे से मिक्स कर लिया। और इसे कुछ नहीं करना, बस ऐसे तल के निकाल लेना। पर एक बार इसकी लड्डू बनाना बहुत टेस्टी लगती है। ये हमारे तरफ की रोहतास ज़िला के लड्डू हैं, बिहार में ये रोहतास ज़िला बनते हैं। ज़्यादातर हमने ये मिठाइयाँ बनाने अपने घरों में दादी से बचपन से देखा है, पर मुझे खुद को यकीन नहीं था कि बचपन में देखी हुई सारी चीज़ें मतलब इतनी अच्छी सी बन जाएगी, हमें कुछ नहीं पता था। लेकिन मैंने बोला कि चलो बनाए तो देखिए, याद आई तो मैंने सब बनाया। थोड़ी सी मैंने अपनी मम्मी का हेल्प लिया, उन्होंने थोड़ी थोड़ी सी बता दी। तो देखिए इसे क्या हुआ ना, अच्छे से मैंने इसे तल ली हूँ। और ये आज से नहीं बनी, बहुत पुरानी मिठाइयाँ हैं, बहुत सालों से बनती आ रही है, आज भी हम लोग त्यौहार में वहाँ बनाते हैं। तो इसे बस तल के निकाल लेना है, बहुत ज़्यादा जलाना नहीं, दो तीन मिनट में बन के सेव नमकीन रेडी हो जाएगी। वहाँ हम लोग क्या करते हैं, जो झारा है ना जिससे मैं तल रही हूँ, इसी से हाथ से दबा के वो लोग निकाल लेते हैं, तो सेव बना लेते हैं। मैं इसे तल के निकालूंगी। इसके बाद जो दोबारा बैच है, दो बैच में बना था तो इसे भी निकाल। और ये बनेगी गुड़ से, ये शक्कर से नहीं बनेगी, गुड़ से। अगर आपको शक्कर से बनाना है तो शक्कर से बनाइए, पर हम लोग गुड़ से इसे बनाएंगे। तो इसके बाद जो दूसरी बैच थी इसे भी मैं डाल दूँगी और इसे भी डाल के ऐसे ही तल के निकाल लूँगी। इसे तल के निकाल के बगल में रख दूँगी। इसके बाद हम बनाएंगे गुड़ के चाशनी। तो गुड़ के चाशनी के साथ बनाना, बस टेक्निक अच्छे से अपनाना, गौर से देखना और कमेंट करके बताना कि अगर आपको कहीं गड़बड़ हो रहा है तो भी बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो please please like share subscribe जरूर करिए। और ये बूंदी है, बूंदी जो मैंने घोल के रखा था ना, बस कुछ नहीं, उसी झारे पर जिससे मैं तल रही थी रफली डाल दीजिए, अपने आप गिर जाती है। कुछ भी नहीं करना है, इतनी टेंशन की ज़रूरत ही नहीं, बस फटाफट ये तो एक मिनट में बनती है, एक मिनट में तल के निकल जाएगी। जब बूंदी चेक करिएगा, सेव मैंने तल लिया कि पूरी मतलब कि हमारे बुलबुले हैं ना बंद हो गए हैं, तो मतलब कि मेरी बूंदी हो गई, ज़्यादा जलाना नहीं है। बस ऐसे करके दो तीन बैच में मैं पूरा तल के निकाल लूँगी। एक बार और दिखाती हूँ आपको, देखिए बस झारा रखना है, उस पर बेटर डालना है और अपने आप वो गिरेगी, कुछ नहीं करना है। बस यही रहे कि दो दो बीता ऊपर, दो बीता ऊपर रखेगा, बगल में नहीं रखिएगा, दो बीता ऊपर रखेंगे झारा जिससे मैं तल रही थी, हो गई मेरी बूंदी रेडी हो गई।
कुछ नहीं करना, बस इसको चाशनी में डालेंगे और उसको डालेंगे हम गुड़ में चाशनी में। यही होती है और कुछ भी नहीं हो। इसे मैं तल लेती हूँ, इसे भी तल के निकाल लूँगी, पर याद रहे इसे भी निकालना है जाली पे। जाली पर निकालने से क्या होगा, एक्स्ट्रा जितना भी तेल रहेगा ना सब निकल जाएगा। मैं दिन में 12 बजे के बाद लाती हूँ कुकिंग की रेसिपी, रात में मैं लाती हूँ 10 बजे के बाद बेकिंग की रेसिपी। अगर आपको बेकिंग में कुछ सीखना है तो आप कमेंट करके बताना कि बेकिंग में आपको क्या सीखना है। तो चलिए इसे भी मैं तल के निकाले। अब मेरा सेव नमकीन हो गया था, मैं प्लेट में ले ली थी। बाउल में इसे रफली तोड़ लेना है, ज़्यादा नहीं, मतलब उंगली होती है ना, एक इंच के बराबर यहाँ तोड़ के मुझे लेना है। तो ये मेरी रेडी हो गई, मैं इसे बगल में रख दूँगी। मैं यहाँ चाशनी बना रही हूँ, चिपचिपी हमें चाशनी चाहिए। तो ये चाशनी दो गिलास मेरी शक्कर थी और शक्कर डूबने भर मैंने यहाँ पानी डाला था, कोई मेजरमेंट नहीं था। चिपचिपी हो गई ना, इसे चिपचिपी चाशनी चाहिए हमें। इसके बाद मैं क्या करूँगी, इसे दूसरे बर्तन में पलट के मैं इसमें कलर थोड़ी सी डालूँगी, ऑरेंज रेड कलर में डालूँगी। तो देखिए चिपचिपी है, ऐसी चिपचिपी चाहिए, अच्छे खासे चाहिए तो एक तार बन जाए तो सबसे बढ़िया। तार जैसे बने ना, मतलब मैं जमाना नहीं है, लेकिन उसके बाद चिपचिपी चाहिए। तो ये देखिए मैंने कलर डाल दिया था ऑरेंज रेड। अब ये रेडी हो गया ना, इसमें बूंदी डाल देंगे। चिपचिपी हो पर लगे कि हाँ तार बनने वाला हो, वैसे होनी चाहिए। और इसमें कम से कम तीन चार मिनट लो फ्लेम पे मैं छोड़ दूँगी, गैस चालू रहेगा। लो फ्लेम पे चाशनी में बूंदी डाल के तीन चार मिनट लो फ्लेम पे गैस पे छोड़ दीजिए और बीच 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 में आपको चलाना है। यहाँ मैंने डाला मेलन सीड, यानी खरबूजे के बीज थोड़ा सा हो तो डाल दीजिए, नहीं हो फिर भी चलेगा, थोड़ी सी ड्राई फ्रूट हो तो डाल दीजिए। अब ये देखिए मैंने आपको दिखाया, टोटल यहाँ दस बारह मिनट हो गए। इसके बाद तीन चार मिनट बाद मैंने इसे निकाला था, ऐसे ड्राई हो गई। तीन चार मिनट फिर बर्तन में गैस से उतार के छोड़ दीजिए, तो ये हमारी बूंदी हो गई, यानी ये मेरी तीसरी रेसिपी। अब मैं चौथे पे चलती हूँ। तो ये गुड़ के मुझे चाशनी बनाना है। तो गुड़ के चाशनी बनाने के लिए मैंने गुड़ ले लिया है। रफली अगर अंदाज में बताऊँ ना, तो मैंने यहाँ गुड़ लिया है लगभग 200 ग्राम, लगभग 100 ग्राम मेरी थी सेव की नमकीन के लिए बेटर, यानी 100 ग्राम बेसन तो 200 ग्राम गुड़, ये मेजरमेंट है। और यहाँ मैंने थोड़ा सा डाला था पानी, ज़्यादा नहीं, दो तीन चम्मच मैंने पानी डाला था। और इसकी एक तार जैसे बननी चाहिए। गुड़ चेक करने का अलग होता है, तार तो नहीं बनती, लेकिन आपको बाउल में ना पानी लेना है और पानी लेके उसमें डाल के चेक करना है। लेकिन जब आपको लगे कि चेक करना है, वहाँ गैस की फ्लेम लो करिए, चाहे शक्कर हो या गुड़ हो, क्योंकि बहुत जल्दी चढ़ती है ये सब चीज़ें, तो मुझे बीच बीच में चेक करना पड़ता। और मिठाई की कोई भी चीज़ बनाई ना मीठा, तो मेन उसकी चाशनी होती है। अगर आपकी चाशनी नहीं बनी तो सच में आप, और मुझे यकीन भी नहीं होता। मैंने ये पूछा अपनी मम्मी से तो बोली मम्मी की याद नहीं है। मैंने बोला याद तो है, देखा है पर उतनी गौर नहीं। तो बोले बस आपको तुमको बनाने आता है कोई हर चीज़ें, बस अब तार बनाना, मतलब कि गुड़ अच्छे से सेट हो जाए तब उसमें डाल देना सेव। तो मैंने वैसे ही बनाया जैसे मैंने बनाया, बताई थी मेरी मम्मी। मुझे यकीन नहीं था कि मैं इतनी अच्छी बना सकती हूँ। और ये लड्डू बच्चों को बहुत पसंद है, खाए से तो सबको पसंद आता है लेकिन बच्चों को बहुत। तो मैंने कटोरी में पानी ले लिया, बीच बीच में डाल रही हूँ। तो जैसे आपकी गुड़ इकट्ठा हो जाए, एक गोले की जैसे बन जाए, तो समझ लेना कि हमारी गुड़ सेट हो गई है।
बस ये हमारी रेडी हो गई फटाफट। मैं तुरंत इसे नीचे उतार के बगल में रख लूँगी, इसमें डाल दूँगी सेव नमकीन और तब इसकी लड्डू बनाएँगे। इसे लगातार मैंने दिखाया जब तक मैंने चेक नहीं किया। तो देखिए ऐसी हो गई, जम गई थी। अब मैं इसे साइड में ले लेती हूँ। साइड में ले ली मैं और ये सेव नमकीन है, इसमें सेव नमकीन थोड़ा थोड़ा करके डालना, देखना कि मतलब कितना जा रहा। अगर बच जाए तो सेव रख लेना, नहीं बचे तो कोई बात नहीं, पूरा डाल देना। लेकिन मैंने को लगा कि हाँ पूरा चल जाएगा तो मैं थोड़ा थोड़ा करके डाली, मैंने पूरा डाल दिया और हाथ चलाते हुए मिक्स करना, क्योंकि बहुत जल्दी गुड़ चढ़ती है। टोटल सेव नमकीन डाल दिया और डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। फटाफट फटाफट मिक्स करना है। मैं जैसे भी मिक्स करी तभी मैंने समझ लिया कि मेरी गुड़ जो बहुत अच्छी बनी है, मतलब गुड़ की जो चाशनी है बहुत अच्छी बनी। अब मैं क्या करूँगी, हाथ में या तो तेल लगा लीजिए, हाथ में या तो पानी लगाकर फटाफट इसकी लड्डू बनाइए। तो मैं थोड़ी सी तेल लगा ली थी, फिर मुझे लगा कि नहीं थोड़ी पानी जल्द करो फटाफट, तो बगल में बाउल में पानी ली, फिर मैं लड्डू ली और फटाफट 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 बनाने लगी। मुझे सबसे ज़्यादा ये लड्डू पसंद है। तो देखिए मेरे को लगा कि थोड़ा गर्म है, एक मिनट के लिए मैंने छोड़ दिया, फिर थोड़ी सी पानी लिया और फिर लड्डू बनाने लगी। तो हाथ जलता है लेकिन थोड़े से एक मिनट रुक जाइए। तो देखिए ऐसी लड्डू रफली बना लीजिए और ये हो गई हमारी सेव नमकीन की लड्डू बन के गुड़ वाली रेडी। और ये चौथे नंबर की रेसिपी। अगर आपको बंगाली में केवल सीखना है इकट्ठे पाँच छः मिठाई तो कमेंट कर सकते हैं, मावा में सीखना है तो कमेंट कर सकती हैं, अगर आपको जो भी सीखना है तो कमेंट कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारे लड्डू बन के रेडी हो गई है। और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड कि ये चारों रेसिपी में से सबसे ज़्यादा बेस्ट रेसिपी आपको कौन सी लगी, और आप बनाएंगे भी तो भी बताना कमेंट करके, मैं बनाने वाला हूँ। तो ये देखिए ये हो गई मेरी लड्डू बन के रेडी। तो ये लड्डू है। इसके बाद हमने दिखाया था कि मैंने बनाया था बेसन की बर्फ़ी, तो ये हमारी बेसन की बर्फ़ी है। चारों मैंने केवल बेसन से बनाया था। ये मेरी है देखिए बेसन की लड्डू और ये है मेरी बूंदी। तो कमेंट करके बताइए कि सब रेसिपी में से सबसे बेस्ट आपको कौन सी लगी। और हाँ चलिए फ्रेंड, कल फिर मिलते हैं इसी टाइम पे नई रेसिपी नई वीडियो के साथ।